डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, दुनिया में हमेशा ही यह होता आया है कि कोई वस्तु किसी के पास अत्यधिक हो जाए तो उसे घमंड होने लगता है, चाहे वह धन हो, ज्ञान हो, सुंदरता हो। जब जब घमंड किसी के अंदर उत्पन्न हुआ है तो उसका अंत भी हुआ है। घमंडी का सिर हमेशा नीचा होता है। इसी प्रकार का यह एक कहानी दिया हुआ है। तो आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये Class 3 का हिंदी बुक है और चैप्टर है 17 और इस चैप्टर का नाम है बैजू बावरा। तो इसको जानने के लिए हम लोग इसको पढ़कर देखेंगे इसमें क्या कहानी दिया हुआ है। 400 वर्ष बीत गए, दिल्ली आगरा में मुगलों का राज्य हो गया था। पानीपत की दूसरी लड़ाई में मुगल जीत गए थे, हेमचंद्र हार गए थे। अकबर का शासन शुरू हुआ। तुर्क और मुगल शाहों में अकबर अच्छा बादशाह माना जाता है। तो यहाँ पे 400 वर्ष पहले की बात बताया जा रहा है, जब हमारे देश में मुगलों का शासन स्थापित हो गया था और उस समय अकबर का शासन चल रहा था। तो उससे पहले से ही मुगल शासन यहाँ पे स्थापित हो चुका था। तो अकबर जो है मुगलों में एक अच्छा शासक माने जाते हैं और अकबर को महान सम्राट, महान बादशाह भी कहा जाता है। तो ये उस समय की बात है। उनकी सभा में तानसेन नामक गायक था। जैसे कि बतलाया जाता है अकबर के दरबार में नौ रत्न थे और नौ रत्न में से तानसेन एक रत्न थे और वे एक महान गायक थे, बहुत अच्छे गायक थे। तानसेन का बड़ा नाम था, इसलिए उसे घमंड हो गया था। अब यहाँ पे तानसेन बहुत ही विख्यात हो गए, प्रसिद्ध हो गए। उसके बाद से उसको घमंड हो गया। वह खुद आदर और यश पा रहा था, पर दूसरे गायकों को आदर नहीं देना चाहता था। वह नहीं चाहता था कि उसके सामने कोई बड़ा संगीतज्ञ बनकर आ जाए। उन्हें जो इज्जत, सम्मान, प्रतिष्ठा वहाँ से राज दरबार से प्राप्त था, उस प्रकार से वे नहीं चाहते थे किसी और को मिले। तो इसीलिए उसने बादशाह की अनुमति से घोषणा कर दी थी। देखिए यहाँ पे क्या घोषणा किए हुए हैं कि शाही महल के आसपास कोई गीत न गाए, यदि कोई ऐसा साहस करेगा तो उसे संगीत गायन में तानसेन से मुकाबला करना पड़ेगा, हार जाने पर उसे सूली पर चढ़ा दिया जाएगा। तानसेन बादशाह अकबर से अनुमति ले लिए थे कि यहाँ पे महल के सामने अगर कोई गीत गाते हुए पकड़ा जाता है तो उसको तानसेन से मुकाबला करना पड़ेगा, अगर वह तानसेन से हार जाता है तो उसकी जान ले ली जाती थी। ऐसा वह नियम बना के रखा हुआ था, जो कि ये एक गलत नियम था। फिर इसके आगे क्या होता है, यहाँ पे आगे दिया हुआ है, इस घोषणा के कारण कई अनजान संगीतज्ञ सूली पर चढ़ाए जा चुके थे। एक दिन एक नवयुवक वीणा बजाता और भजन गाता वहां आ पहुंचा। पहले तो राज कर्मचारी उसका संगीत, यहाँ पे बतला रहा है कि ये नियम जो बना के वो रखे हुए थे तानसेन, उसके वजह से कई लोगों की जान जा चुकी थी। वे राजमहल के सामने अगर गाते हुए पकड़े जाते थे तो सैनिक उसे पकड़कर ले जाते थे और उन्हें तानसेन से मुकाबला करना पड़ता था और हार जाने के बाद उन्हें अपनी जान गंवानी पड़ती थी। और निश्चित रूप से उनका हारना तय था, क्योंकि तानसेन कोई छोटा मोटा गायक था नहीं। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि एक नवयुवक वीणा बजाता भजन गाता हुआ वहाँ पे आ पहुँचा। फिर वहाँ पे राज कर्मचारी जो थे तो उन लोगों ने उसका जब संगीत सुना तो मुग्ध हो गए। यहाँ पे देखिए, राज कर्मचारी उनके संगीत को सुनकर झूम उठे। उनके संगीत को सुनकर वो मंत्रमुग्ध हो गए। बाद में उन्हें शाही कानून का ध्यान आया। उन्हें याद आया कि कोई भी गीत गाते हुए अगर यहाँ पे गुजरता है आमने सामने तो उसको पकड़ना है। इस बात का उसको उन लोगों को ध्यान आया और फिर उन्होंने उस युवक को बादशाह के सामने पेश किया। अब उसको पकड़ लिया गया और अकबर के सामने उसको लाया गया। नवयुवक का नाम बैजू बावरा था। वह नहीं घबराया। बादशाह अकबर ने गाने के लिए आदेश दिया। अब उसको जब पकड़ के ले जाया गया वहाँ पे, लेकिन उसके अंदर कोई भी घबराहट नहीं हुई। अब क्यों घबराहट नहीं हुई, अब इसके, इसका जो कारण बाद में पता चलेगा। तो बादशाह अकबर के गाने के लिए, बादशाह अकबर ने गाने के लिए आदेश दिया। अब उसको गाने के लिए कहा गया। वहाँ जो अकबर थे तो उसको गाने के लिए कहा। बैजू बावरा गाने लगा। बादशाह संगीत की लहरों में मग्न होने लगे। अब बादशाह अकबर जो थे वे संगीत के बहुत बहुत प्रेमी थे, अक्सर वो संगीत सुना करते थे। तो जब उनके बैजू बावरा के संगीत को सुना तो उनके संगीत में खो गए। तानसेन आ गया। तो जब ऐसा कोई संगीत सुनाई पड़ा तो तानसेन कैसे रह सकता था, वह सुनकर वहाँ पे आ गया। उसे क्रोध हुआ, उसने प्रतिस्पर्धा के लिए ललकारा। तो उसने मुकाबला करने के लिए उसको चुनौती दिया कि अगर तुम गाना गा रहे हो तो मुझसे मुकाबला करना पड़ेगा। बैजू बावरा ने मंद मुस्कान के साथ प्रतिस्पर्धा को स्वीकार कर लिया। बैजू बावरा को पता था कि यहाँ पे इस तरह का नियम है, उसे तानसेन से प्रतिस्पर्धा का चुनौती मिलेगा, इसीलिए वो मंद मंद मुस्कान के साथ उसके प्रतिस्पर्धा को स्वीकार कर लिया। पर एक शर्त रखी कि राजभवन के बदले वन प्रांतर या उपवन में संगीत की प्रतियोगिता हो। लेकिन संगीत के लिए एक शर्त रखा गया कि संगीत जो है राजभवन में ना होकर या तो किसी वन प्रांतर या किसी बगीचे में जहाँ पेड़ पौधे हो वहाँ पे संगीत प्रतियोगिता हो। तानसेन ने शर्त को मानकर अपनी शर्त बता दी जिससे बैजू भयभीत हो जाए। अब तानसेन जब बैजू बावरा ने अपनी शर्त बताई तो तानसेन ने भी अपनी शर्त बताई, वहाँ का जो नियम था उसको बतलाया। लेकिन बैजू बावरा तो पहले से जानता ही था, तो इसलिए बतलाया ताकि बैजू बावरा भयभीत हो जाए और वो संगीत सही से न गा पाए। तो इसीलिए उसको डराने के लिए बतलाया कि अगर तुम संगीत में हार गए तो तुम्हें अपनी जान गंवानी पड़ेगी। पर बैजू भयभीत नहीं हुआ, लेकिन वह डरा नहीं। निकट के वन प्रांत में संगीत प्रतियोगिता की व्यवस्था हुई। अब वहाँ जो आसपास में जो जंगल था वहाँ पे जो है संगीत प्रतियोगिता की व्यवस्था हो गई। सर्वप्रथम बैजू बावरा ने वीणा पर गायन आरंभ किया। सबसे पहले बैजू बावरा गाना शुरू किया, सभी बेसुध हो गए। इसी बेसुधी में सबने देखा कि बैजू के संगीत पर मुग्ध होकर हिरणों का झुंड आ गया। एक हिरन बैजू के पास आ गया। बैजू ने अपने गले की माला हिरन के गले में डाल दी। संगीत समाप्त हुआ, फिर चौकड़ी भरते हिरन घने वन में भाग गए। तो इस तरह की बातें यहाँ जो लिखी हुई है वाकई में ऐसा हुआ करता था। संगीत में इतनी शक्ति होती है कि बेजुबान जानवरों को भी अपनी ओर आकृष्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे सर्वप्रथम जो है बैजू बावरा गाना गाना शुरू कर दिया।
सभी बेसुध हो गए, मतलब संगीत में सब खो गए। अब संगीत चल रहा था, ऐसे में क्या हुआ कि हिरणों का एक झुंड आ गया और एक हिरन जो है बैजू के बिल्कुल पास आ गया। तो बैजू जो माला पहने हुए था उस माला को हिरन के गले में डाल दिया। उसके बाद जैसे ही संगीत समाप्त होता है, सभी जितने भी झुंड में हिरन थे वो सभी चौकड़ी भरते हुए, मतलब उछलते हुए वो जंगल की ओर फिर चले गए। अब तानसेन की बारी आ गई। बैजू ने गंभीर स्वर में कहा, यदि तानसेन के संगीत से हिरन वापस आ जाए और मेरी माला मिल जाए तो मैं हार मान लूँगा। इस तरह की बात बतला रहे हैं बैजू बावरा कि वह अपनी हार को स्वीकार कर लेंगे यदि वह जो हिरन आए थे वो हिरन फिर से वापस आ जाए और जिसके गले में मैंने माला पहनाया था फिर से मुझे माला मिल जाए तो मैं समझूंगा कि मैं हार चुका हूँ। इस तरह से वे बतलाते हैं। बादशाह ने सर हिलाया। बादशाह ने भी कहा कि ये सही बात है। तानसेन को इस चुनौती को मानना पड़ा। जब बादशाह ने सिर हिला दिया तो तानसेन ने भी इसे स्वीकार कर लिया। उसका हृदय धड़कने लगा। अब उसको जो है अपने अंदर डर महसूस होने लगा। अपने गुरु का स्मरण कर गायन आरंभ किया। देर तक गाता रहा पर हिरन नहीं आ सका। बैजू की माला वापस नहीं मिल सकी। तानसेन की हार हो गई। उसका घमंड चूर हो गया। उसकी आंखों के सामने मृत्यु मुस्कुराती नजर आई। अब यहाँ पे उसका हृदय धड़कने लगा। उसी समय से उसके अंदर में एक डर बैठ गया था कि संभव हो कि मैं हार जाऊं, उस हिरन को ना बुला पाऊं, और वैसा ही उसके साथ हुआ। हालांकि वह अपने गुरु को याद किए और अपना गायन प्रारंभ किए। काफ़ी देर तक गाते रहे, लेकिन ना हिरन आया और ना ही बैजू बावरा की माला मिली। इस प्रकार से तानसेन की हार हो जाती है, उसका घमंड चूर हो जाता है। अब उसकी आंखों के सामने उसका मृत्यु नजर आने लगता है, क्योंकि वो कितने लोगों को इस नियम के कारण जान ले चुके थे। अब जो है उसकी बारी आ चुकी थी। अब उसका जीवन बैजू बावरा की इच्छा पर निर्भर था। अब चाहे तो बैजू बावरा उसको मार सकता है या जीवित छोड़ सकता है। सबकी दृष्टि बैजू पर टिक गई। बादशाह ने भी बैजू की ओर देखा। जो नियम था सभी को नियम मानना था, इसीलिए बादशाह भी बैजू की ओर देख रहा था कि पता नहीं अब बैजू बावरा क्या बोलेंगे। बैजू ने कहा, संगीत किसी की मौत के लिए नहीं है, संगीत तो संजीवन के लिए है, जीवन देने के लिए है, मन को ऊंचाई की ओर ले जाने के लिए है। मैं तानसेन के प्राण नहीं लूँगा, पर वह दूसरों की जान लेना बंद कर दे, मैं इस शर्त के साथ क्षमा करता हूँ। तो बैजू बावरा जो तानसेन को समझाना चाहते थे, तो उसने अपनी बात रखी कि संगीत किसी की मौत के लिए नहीं है, संगीत जीवन देने के लिए है, मन को ऊंचाई की ओर ले जाने के लिए है। मैं तानसेन के प्राण नहीं लूँगा। ऐसा उन्होंने बतलाया कि मुझे तानसेन का प्राण लेने का कोई विचार नहीं है, लेकिन तानसेन दूसरे को जो प्राण ले रहे हैं वो इस प्रकार का कार्य करना बंद कर दे। अगर वे ऐसा करते हैं तो मैं उनको क्षमा कर दूंगा। तो इस शर्त के साथ वे उसको क्षमा कर देते हैं कि अब दूसरे का प्राण नहीं लेना है।
सभी शाबाशी देने लगे। तानसेन की आंखें झुक गई। बैजू का स्वर सुनाई पड़ा, तानसेन आप नामी संगीतज्ञ हैं, पर घमंड ने आपकी साधना को कमज़ोर कर दिया है। आगे से सावधान हो जाएं, अभिमान में अपना विनाश न करें। जब बैजू बावरा ने उनको क्षमा कर दिया तो सभी उनको शाबाशी देने लगे कि वाह, ऐसा कैसे हो सकता है कि तानसेन अभी तक किसी भी व्यक्ति को जीवित नहीं छोड़ा, लेकिन बैजू बावरा ने इसे हरा भी दिया और इसे क्षमा भी कर दिया। इसीलिए लोगों ने उनको शाबाशी देने लगा। तानसेन की आंखें झुक गई। जब उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ तो वे अपनी आंखें झुका लिए। फिर बैजू बावरा ने उन्हें और आगे समझाया कि आप एक अच्छे संगीतज्ञ हैं, लेकिन आपके घमंड ने आपकी साधना को कमज़ोर कर दिया है। आगे से आप ऐसा काम न करें, ऐसा करके आप अपने अभिमान से अपना विनाश कर रहे हैं। बैजू ने अपने संगीत से हिरन को बुला लिया और फिर से बैजू एक बार गाना गाना शुरू किए और फिर से हिरन आ गया। माला वापस मिल गई और वह बहती नदी के समान मस्ती के साथ अपने पथ पर चल पड़ा। तानसेन उसे एक टक देखता रह गया। अब उसे माला मिल गई और वहाँ से वे आगे निकल गए, चलते गए और तानसेन उसे देखते रह गए कि ये कौन थे जो हमें इतना ऊंचा पाठ पढ़ा के चले गए। तो इस तरह से हमारे जीवन में भी कई बार इस तरह की घटनाएं घटती है कि हम कई बार अभिमानी हो जाते हैं, घमंडी हो जाते हैं और सोचने लगते हैं कि हमारे जैसा ज्ञानी कौन है, हमारे जैसा धनी कौन है। इस तरह की बातें हमारे मन में आ जाती है। लेकिन हमें ईश्वर से हमेशा यही प्रार्थना करना चाहिए कि जो कुछ भी हमें दिया है ईश्वर ने दिया है और उसके लिए है, इसलिए हमें किसी चीज़ के लिए अपने अंदर घमंड बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि घमंडी का सिर हमेशा नीचा होता है। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पे नंबर वन में पढ़ें और समझें, जैसा कि सभी चैप्टर में दिया हुआ है हिंदी मीनिंग, और इसको आप पढ़कर याद कर लें। यहाँ पे मुहावरे दिया हुआ है, हृदय धड़कना, घबराना, आंखों के सामने मृत्यु का मुस्कुराना, मौत का डर होना। और क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 17 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। तानसेन कौन था, वह क्या चाहता था? तानसेन एक गायक था, वह अपने संगीत से सभी को हराना चाहता था। बैजू बावरा कौन था, वह कैसे जीत गया? बैजू बावरा एक संगीतज्ञ था, वह अपने संगीत से लोगों का मन मोह कर जीत गया। क्या बैजू ने जीतकर घमंडी को सजा दी? बैजू ने जीतकर घमंडी को सजा नहीं दी। तानसेन क्यों डर गया? तानसेन के आंखों के सामने मृत्यु मुस्कुराती नजर आई, इसलिए तानसेन डर गया। बैजू ने क्या समझाया? बैजू ने समझाया कि संगीत किसी के मौत के लिए नहीं है, जीवन देने के लिए है, अतः तानसेन दूसरों के प्राण लेना बंद कर दो। क्वेश्चन नंबर सिक्स में समान अर्थ वाले शब्दों को मिलाएं, तो यहाँ पे इसका डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है। अनुमति का आज्ञा होता है, साहस, हिम्मत, प्रतिस्पर्धा, मुकाबला, चुनौती, ललकार, मान, आदर। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।